दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको घर बैठे ओनलाइन IRCTC एप की मदद से 30 सेंड में कन्फर्म तदकाल टिकित कैसे बुक करना है ये लाइव बुक करके दिखाऊंगा इसके लिए आप बिना स्किप किये इस वीडियो को अंत तक देखें अगर आप यह वीडियो पुरा देखते हैं तो आप भी 100% कन्फर्म तदकाल टिकित बुक कर सकते हैं इसके लिए आपके पास IRCTC में एकाउंट होना जोरी है तो चलिए सबसे पहले हम IRCTC एप को उपन कर लेते हैं अप उपन करने के बाद माई एकोंट में जाकर हमें लॉग इन कर लेना है लॉग इन में अपना PIN और Capser डाल कि लॉग इन कर ले इसके बाद हमें माई एकोंट में फिर से जाना है और Master List में जाकर Top में Right Corner में Add Passengers में क्लिक करना है जहाँ पर एक form आएगा जिसमें आप अपना सारा detail फिल कर दें Name, Date of Birth, Gender, ID Proof, Birth Preferences ID Proof में आप अधार कार्ट, Pen Card, Driving License, Water Card जो भी आपके पास available है वो डाल दें दोस्तों हमें एक बात याद रखनी है अगर आप 3rd AC का टिकेट ले रहें तो 10 बजने में जब 5 मिनट बाकी रहें तब लॉग इन करें या अगर आप जर्नल का टिकेट ले रहें तो 11 बजने में 5 मिनट बाकी रहें तब करें सारा detail डालने के बाद यहाँ पे click here to verify में क्लिक करके आप चेक कर ले कि आप जो आपने जिस passenger को add कि है वो verify हुआ है कि नहीं अगर यह verify नहीं भी हुआ हो तो भी कोई दिकत नहीं टिकेट आराम से book हो जाता है इसके बार train में जाकर book ticket में क्लिक करना है और अपना journey detail और date डालना है और यहाँ पे ततकाल select कर लेना है कोटा में ततकाल select कर लेना है जैसे कि अभी हम 3 AC में ticket book कर रहे हैं तो हम check कर लेंगे कि 3 AC में कितना seat available है तो अभी यहाँ पे 60 seat available दिखाई दे रहा है क्योंकि अभी time है 10 बजने में time है तो अभी इसमें passenger detail एड नहीं हो सकता दोस्तों यह बहुत important है जब 10 बजने में 10 से 15 सेकंड बाकी रहे तो आपको इसको एक बार refresh करना है क्योंकि यह उस समय 10 से 15 सेकंड refresh होने में ले लेता है अगर आपका need fast है तो यह बहुत ही कम समय लेता है अभी देखें यहां पर हमको available seat 60 दिखाए दे रहा है अभी यहां पर passenger detail एड करना है passenger detail में क्लिक करने है यहां पर add existing passenger में क्लिक करना है और जो भी आपका add passenger है उसमें टिक कर ले उसके बाद हमें इसमें payment option select करना है और insurance का select करना यह आपके उपर depend है यह select करना है तो कर ले उसके बाद review journey पर क्लिक कर दें यह पांच सेकंड लेगा उसके बाद आप capture डालके proceed to pay कर दें उसके बाद payment method में जाकि आप phone पे से जो भी आपका payment method है उससे select करके payment कर दें सेंड ओटीप ओटीप आते ही इसमें आप फिल कर दें अगर आप phone पे से payment कर रहे हैं तो phone पे पहले से ही खोल के रखना है तो दोस्तों इस तरह से आप घर बैठे online 30 second में 100% confirm तत्काल ticket गूप कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगी तो इससे like करें share करें इस तरह के और वे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe कर लें